अब आप यह विए अब इस वेलकम टू माई चैनल आग जी विए अब बहुत फिन हेर्ज में कैसे कटिंग होनी चाहिए मैं वह दिखारी उप बहुत पत्री हेर्ज है अथ्ले हैं थोड़े लंबे हैं पर उनके पर अच्छी नहीं लग रहे हैं तो उनको चाहिए थोड़े और थोड़ा बांस तो गाइस देखिए कि मैं उनके कैसे हैर कट करनी हूं थोड़ा सा बांस दिखांगी उससाती कि इस इस प्रिक्टिंग में आपको दिखा दूबी तो गैस आई यह जोईन करिए और जिसने नहीं किया है तो गाइस क्या है इनके सबसे पहले देखिए इ थोड़े से फूले लगने पर मैं चूरी हूं तो इनके बहुत पतले बाल है थोड़े लॉंग बें भी है तो इनका कहना है कि मेरे को शॉर्ट में चाहिए नेक लेंथ और थोड़ा बांसी लगी तो बहुत थीन है समझ भी नहीं आ रहे हैं पर मुझे पता है इनके काभी तो यह सजेस्ट किया कि आपके शॉल्डर लेंथ होएगा नेक तक शॉल्डर भी नहीं नेक तक इन्होंने शॉर्ट में बिल्कुल शॉर्ट में रखे हैं मैं इसको पहले इक्विल काटूंगी क्लाइन को हमेशा दिखा कि आपको बाल काटने है और उसको अच्छे से से भी कोई फैदा नहीं रखने का इन्होंने इस टाइप से बाल जो कटवा हैं यह यह उपन रखेगी और इसमें कोई जोड़ा चोटी बनने की जुरत नहीं है यह सबसे अच्छे स्टाइल है फतला फेस है तो इसले इनके उपर शॉर्ट यह अच्छा लगएगा मैंने सारे बालों के काट लिया है नीचे से एक गाइडलाइन लेके उसी हेसाब से मैंने राइट साइट का पहले मैंने काटा है अच्छे से जाड़के काटना कोई बाल भी नहीं रहना चाहिए नीचे जो आपको एक्स्ट्रा बाल दिखता नीचे से फिर मैं लेफ्ट साइट का कट करूंगी लेंथ जो है मारी गाइडलाइन उसी को मैं रखके दूसरे बालों को मिला के काटूंगी एक्स्ट्रा दिख इस टाइप से मैं इधर के पूरे बालो को वन लेंद्थ का रहा है मैंने बालो को अच्छे से गीला करके और कीच के ही आप जाड़िए आपको सारे बालो को इक्विल करल हिरे ले, है, क्लान से पहले पूछना है कि उसको कितना बाल شाहिए क्यूंगी आप एक ड biggest का लिटा किया करिए बहुत शॉच हो चाहिए तो आप बड़े नहीं कर सकतें बड़े बाल है तो इसको आप शॉच कर सकतें मैंने इनको ब्लंड कट के दिया है अभी जो भी नीचे के आपको बाल दिखते एक्स्ट्रा आप उसको बहुत अच्छा से कट कर दीजे ताकि जब यह नेक डाउन करे तो इनके कोई भी एक्स्ट्रा बाल ना दिखे और नीट भी लगे के लिखें कम बालो का यह बहुत अच्छी स्टाइल है इसमें हैवी भी लगने लगता बांसी क्यूंकि सारे आपके जो पतली हैस थे वह सारे निकाल दिये मैंने सारे कट हो गए हैं ज्यादा ड्रायर वेगार इन बालो मेंनी लगाना है हाथ से यह अगर आप सेट कर सकते हो तो वह ज्यादा अच्छा है थलका गीला करके कि खुद भी अपने आप सेट कर लेंगी क्योंकि एक शॉट हीर की फोर्मिंग करने की आदत हो जाती तो वह इन सेट करते हैं अब इन्होंने बोला है कि मुझे इसमें थोड़े से स्टेप्स टाइप का नीचे कर दीजे ताकि और हैवी लुक लगे तो मैं इसके इनके बालो को मैं उसी मही में हलका से स्टेप्स दे दूंगी स्टेप्स थोड़े थोड़े बालो का ज्यादा कटनी करेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा कट करेंगे तो फिर नीचे से थिन फिर से हो जाएंगे तो मैं थोड़े थोड़े बालो को कट करूंगी और इनके बालो को देखिए चारो तरफ से मैंने कर दिया है बहुत हलके हलके आगे के बहुत हलके कर रहे हैं क्योंकि अल्रेड़ी इनके थोड़े पतले हैं आगे के हलका सा U-type का लग रहा है इनका, आगे से मैंने mix कर दिये हैं, बोट side करना है, वो right side मैंने करके, अब left side में कर रही हूँ, बहुत minor सा करना है, बहुत जाद आपको उठा के step नहीं करने हैं, क्योंकि देखिए आप इनका scale भी दिख रहा है, लेकिन जब सूख जाएंगे बाल तो सारे कवर हो जाएंगे और बहुत अच्छा face लग रहा है, आगे का मैं मिला रही हूँ, तोरा से कैम्रा, आपको प्रोपर नी दिखर है, तोरा टीकू से भी खेलना हो गया, आप देखिए इसको फिर से नीट कर देना है, जितना नीट करेंगी उतनी अच्छा लगेगा, फिर इसको मैं हाथ से ही set कर दूंगी, आपको यूज नहीं करूंगी, और साइट करके इनका जाड़े, क्योंकि इनका पतला फेस है, जाड़ मैं इनका प्रॉपर फेस नहीं दिखा पाऊंगी, तिकी यह रेकिए, बैक से,